दोस्तों, अगर आप भी युजवेंद्र chahal को एक बेहतरीन गेंदबाज मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, बेंगलुरु और राजस्थान के बीच खेले जा रहे जबरदस्त मुकाबले में बेंगलुरु के गेंदबाजों ने जबरदस्त गेंदबाजी करते हुए राजस्थान की टीम की धज्जियां उड़ाकर रख दी और बेंगलुरु की ओर से टीम के सबसे चतुर और चालाक गेंदबाजी युजवेंद्र chahal ने अपनी जबरदस्त गेंदबाजी से राजस्थान की टीम की धज्जियां उड़ाकर रख दी और अपनी टीम को इस मुकाबले में एक मजबूत स्थिति में लाकर खड़ा कर दिया। युजवेंद्र chahal की जबरदस्त गेंदबाजी को देखकर तो भारत के पूर्व दिग्गज खिलाड़ी वीरेंद्र Sehwag भी उनके मुरीद हो गए और उनके प्रशंसा करते हुए कुछ ऐसा कह डाला जिसको सुनकर शायद आपके भी होश उड़ जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, बताते हैं आपको वीरेंद्र Sehwag के बयान के बारे में, लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है, क्या युजवेंद्र chahal को टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए भारतीय टीम में चुना जाना चाहिए था या नहीं? नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों बता दें, राजस्थान और बेंगलुरु के बीच खेले जा रहे ipl के तिरालीसवें मुकाबले में दोनों ही टीम की ओर से बड़ा ही शानदार खेल का प्रदर्शन देखने को मिला। इस मुकाबले में विराट कोहली ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला लिया, लेकिन उनका ये फैसला कुछ हद तक गलत साबित होता हुआ नजर आया। शुरुआत में राजस्थान के सलामी बल्लेबाज एविन लुइस और यशस्वी जायसवाल ने ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी का प्रदर्शन किया। इन दोनों ने साथ मिलकर शुरुआती छह ओवर यानी कि पावर प्ले में पचास रन से अधिक बटोर लिए थे, जो कि इस मैदान में एक बहुत ही बेहतरीन शुरुआत थी। अब इन दोनों बल्लेबाजों के इस जबरदस्त शुरुआत को आगे बढ़ाते हुए इसे एक बड़े स्कोर में तब्दील करना था, लेकिन फिर इसके बाद हमें मैदान पर देखने को मिला बेंगलुरु की टीम के गेंदबाजों की जबरदस्त गेंदबाजी का जादू। बता दें, पहले डेनियल क्रिश्चियन ने एक धीमी गति की गेंद डालकर यशस्वी जायसवाल को गलत शॉट खेलने पर मजबूर किया और उन्हें इकतीस रन पर आउट करके पवेलियन का रास्ता दिखाया। इसके बाद दोस्तों एविन लुइस और संजू सैमसन ने आक्रामक अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए शुरुआत के ग्यारह ओवर में सौ से अधिक रन बना लिए थे, लेकिन एक बार फिर बेंगलुरु के गेंदबाजों के द्वारा बड़ी ही शानदार गेंदबाजी का प्रदर्शन देखने को मिला, जब गॉर्टन ने एविन लुइस को अंठावन रनों पर आउट करके पवेलियन की ओर चलता किया। लेकिन वो तो इसके बाद तो असली खेल देखना अभी बाकी था, जब गेंदबाजी करने के लिए विराट कोहली ने अपनी टीम के तुरुप के, के युजवेंद्र chahal को गेंद थमाई और उन्होंने आते ही अपनी फिरकी गेंदबाजी से राजस्थान के बल्लेबाजों की धज्जियां उड़ाकर रख दी। उन्होंने पहले महिपाल लोमरोर को एक धीमी गति की गेंद डाली, जिस पर वो कदमों का इस्तेमाल करके एक बड़ा शॉट खेलने के प्रयास में स्टंप आउट हो गए और सिर्फ तीन रन बनाकर पवेलियन की ओर चलते बने। इसके बाद युजवेंद्र chahal ने इस मुकाबले में बड़ा विकेट अपने नाम किया, जब राजस्थान के सबसे धाकड़ खिलाड़ी लिविंगस्टोन को एक गलत शॉट खेलने पर मजबूर कर दिया और गेंद सीधा एबी डिविलियर्स के हाथों में जा गिरी। और chahal ने तो इस जबरदस्त विकेट को अपने नाम करके बेंगलुरु के प्रशंसकों के साथ-साथ भारत के पूर्व दिग्गज खिलाड़ी वीरेंद्र Sehwag को भी अपना मुरीद बना लिया। बता दें, युजवेंद्र chahal की प्रशंसा करते हुए वीरेंद्र Sehwag ने अपने बयान में कहा है कि ये खिलाड़ी बेंगलुरु और भारतीय टीम का इतना खास खिलाड़ी है जो अपनी फिरकी गेंदबाजी से किसी भी बड़े से बड़े दिग्गज बल्लेबाज को फंसा सकता है और अपनी चतुर गेंदबाजी से किसी भी बल्लेबाज की धज्जियां उड़ाने की क्षमता रखता है। इस खिलाड़ी ने हमेशा ही जबरदस्त प्रदर्शन करके बेंगलुरु और भारतीय टीम को कई सफलताएं दिलाई हैं, इसलिए इस खिलाड़ी को तो टी वर्ल्ड कप जैसे अहम टूर्नामेंट के लिए भारतीय टीम का हिस्सा बनाना चाहिए था, लेकिन चयनकर्ताओं ने इस ज़बरदस्त खिलाड़ी को भारतीय टीम में ना चुनकर सबसे बड़ी गलती की, क्योंकि अब इसका खामियाजा शायद भारतीय टीम को हार के रूप में भी चुकाना पड़ सकता है। लेकिन अभी भी चयनकर्ताओं के पास 10 अक्टूबर का समय है। इस बेहतरीन खिलाड़ी को जल्द से जल्द भारत की टी वर्ल्ड कप के लिए चुना जाना चाहिए। अगर इस साल का वर्ल्ड कप जीतना है तो, क्योंकि ये वर्ल्ड कप यूएई के मैदानों पर खेला जाएगा और इन मैदानों की पिच पर युजवेंद्र चहल बेहद ही घातक गेंदबाज साबित हो सकते हैं। लेकिन दोस्तों, वीरेंद्र Sehwag के ये बयान सुनने के बाद आप सभी को क्या लगता है, क्या युजवेंद्र चहल को टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए चुना जाना चाहिए या नहीं? नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और ऐसी खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा।